हेलो एंड welcome, मैं हूं शगुफ्ता और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel my kitchen my dish. आज शीर खुरमे की रेसिपी मेरी थोड़ी सी आने में लेट हो गई है क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी। मतलब तबीयत ख़राब क्या, पैरों में बहुत दर्द हो गया था, तो रेसिपी थोड़ी सी लेट हो गई है, इसके लिए माफ़ करें, लेकिन एंजॉय करें मेरी रेसिपी को। बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी है। इस बार हमने ईद पर ये रेसिपी बनाई थी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं रेसिपी। मैंने एक लीटर दूध को पैन में डाल दिया है और अब इसे गर्म होने का वेट करेंगे। ये जैसे ही उबाल आ जाएगा तो गैस को ऑफ कर देंगे, लेकिन इसे लगातार चलाते हुए गर्म करेंगे। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मैं इसे लगातार चला रही हूँ और लगातार चलाते हुए मैंने इसे गर्म कर दिया। दूध में उबाल आ गया है, गैस को ऑफ कर देंगे। लेकिन गैस को ऑफ करने के बाद दो तीन मिनट के बाद हम इस दूध को फाड़ेंगे। बिल्कुल उबलते हुए दूध में फाड़ने के लिए नींबू या विनेगर नहीं डालेंगे। ये मैंने दो टेबल स्पून विनेगर ले लिया है। दूध को गैस ऑफ करके दो मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, तो मैंने एक टेबल स्पून विनेगर इसके अंदर डाल दिया और दूध का फटने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। अगर उबलते दूध में हम विनेगर डालते हैं तो छेना बहुत हार्ड हो जाता है, लेकिन ये छेना सॉफ्ट होता है क्योंकि हमने इसे दो मिनट ठंडा कर लिया है। मतलब उबाल आने के बाद दो मिनट के बाद हमने गैस ऑफ करके इसमें विनेगर डाला है। और ये देखिए, मैंने दो टेबल स्पून पूरा विनेगर इसके अंदर ऐड कर दिया और दूध का फटने का प्रोसेस शुरू होके ख़त्म हो चुका है और दूध मेरा पूरा फट गया है और बहुत अच्छा सॉफ्ट सा छेना बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसे छान लूँगी। तो मैंने एक छन्नी या स्ट्रेनर इसे कह सकते हैं, इसे एक पतीली के ऊपर रख दिया है और इसके अंदर मैंने पूरा पैन में का मिक्सचर जो था दूध का इसके अंदर डाल दिया और दूध में से जो पानी था वो बाहर निकल गया है और छेना छलनी में रह गया है। तो छेने को जरा ऊपर नीचे करके उसमें से पानी को पूरा बाहर निथरने देंगे। इसमें थोड़ा दो गिलास पानी डाल के इसे धो भी लेंगे। छेने को धो लेने से उसमें जो विनेगर डाला है उसकी खटास निकल जाती है और छेना बहुत अच्छे टेस्ट का तैयार होता है। तो ये देखिए, ऊपर नीचे करके मैंने इसे साफ पानी से धो लिया है। एक गिलास पानी से धोया था, एक गिलास पानी से और धोएंगे और बिल्कुल ही बहुत ही अच्छा टेस्टी सा छेना तैयार हो जाएगा। इसे आधे घंटे तक इसी तरीके से स्ट्रेनर में रखा रहने देंगे। हाथों से थोड़ा थोड़ा दबाया है, हालांकि छेना बहुत अच्छी तरीके से तैयार हुआ है, मैंने कपड़ा नहीं लगाया है, फिर भी छेना बहुत अच्छा तैयार हुआ है। तो अब इस पानी को फेंक देंगे या स्टोर कर देंगे। ये पानी बहुत बार दाल में और चावल में डाल के पकाने के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर भी दूध के सारे विटामिन्स होते हैं। अब ये देखिए, छेना आधा घंटा हो चुका और पूरा इसमें से पानी निथर गया है, तो मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। बहुत अच्छा सॉफ्ट सा छेना तैयार हुआ है। अब इसके हम गोले बनाएंगे छेने के। तो इसे हथेली के इस पार्ट से हम इस तरीके से मसलेंगे। इसे तब तक मसलेंगे जब तक कि ये छेने में से बिल्कुल जो दानेदार दिख रहा है वो एकदम स्मूथ सा क्रीमी सा हो जाएगा।
क्रीमी सा डो हो जाएगा आटे के जैसा। क्योंकि ये अभी दानेदार दिख रहा है तो आप अभी इसके गोले बनाएंगे तो वो बिल्कुल भी अच्छे और चिकने चिकने नहीं बनेंगे। तो इसे इस तरीके से हाथों से आठ से दस मिनट तक हम इस तरीके से इसे मसलेंगे। ऐसे हथेलियों से मसलने से ये बहुत अच्छा मसला जाता है और एकदम क्रीमी डो बन जाता है आटे के जैसा। ये देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए डो हमने दस मिनट तक इसे इस तरीके से हथेली से मसला है और ये बहुत अच्छा सा डो का गोला बनके तैयार हो गया है। पूरा जो छेना है वो पूरा एक जगह पे आ जाएगा, उसमें से टुकड़े बाहर नहीं निकले रहेंगे। और ये देखिए चिकना चिकना सा हो गया, थोड़े से क्रैक्स दिखाई दे रहे हैं तो इसे थोड़ा सा और मसल लेंगे, एक मिनट तक और मसल लेंगे। ये देखिए एक मिनट तक हमने मसल लिया और ये बहुत अच्छा सा बिल्कुल बिना क्रैक्स का गोला बनके तैयार हो गया। अब इसके छोटे छोटे गोले बना लेंगे, अपने साइज़ के हिसाब से बनाए। वैसे इसे हमने शीर खुरमे के अंदर यूज़ करना है तो इसके छोटे छोटे गोले बनाए। तो एक बहुत छोटे से नींबू के बराबर गोला बनाएंगे और इसके सारे गोले इसी तरीके से बनाकर इतने छोटे तैयार कर लेंगे। आप देखेंगे इसका साइज़ मेरी हथेली के बीचों बीच में, तो ये इतना छोटा सा है। अब इसके सारे गोले बना लिए मैंने और अब चलते हैं इन गोलों को पकाने के प्रोसेस में। तो इसकी चाशनी बनाना है। चाशनी कोई गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है। तीन गिलास पानी लेंगे। एक लीटर दूध के छेने को पकाने के लिए हम तीन गिलास पानी एक पैन में डालेंगे। तीन गिलास पानी डाल दिया, इसके अंदर एक कप शुगर डाल देंगे। बहुत ज़्यादा मीठी चाशनी नहीं बनानी है क्योंकि जब इसे पकाएंगे तो ये पानी उड़ता जाएगा और चाशनी गाढ़ी होती जाएगी अपने आप। इसे ढक दिया, शुगर मेल्ट होने तक इस चाशनी को पका लेंगे। तो शुगर मेल्ट होना शुरू हो गई है। पूरा उबाल आने तक शुगर पूरी मेल्ट हो जाएगी। जैसी शुगर मेल्ट हो जाएगी तो मैं इसके अंदर छेने के गोलों को डाल दूंगी। तो ये देखिए अच्छे से चला चला के मैंने चाशनी बना ली है। शुगर मेल्ट हो चुकी है, थोड़ी सी बाकी है वो भी अभी मेल्ट हो जाएगी। इतना करने में पाँच मिनट लगते हैं। इसके अंदर मैंने सारे गोले डाल दिए जो बना कर रखे थे उबलती हुई चाशनी में। आंच को तेज़ ही रखा है। अब इसे ढक देंगे और बीस मिनट तक हम इसे मीडियम आंच के ऊपर पकाएंगे। तो ये जो जितने बड़े गोले मैंने बनाए हैं ये इससे डबल हो जाएंगे फूल के। और ये देखिए बीस मिनट तक पकाया और ये फूल के डबल हो गए हैं। अब इन डबल हुए गोलों को हम निकाल लेंगे इस पैन के अंदर से।
कितने अच्छे सॉफ्ट सॉफ्ट गोले बनके तैयार हुए हैं और चाशनी को उन्होंने पी लिया है अच्छी तरीके से। तीन गिलास पानी डाला था मैंने, मुश्किल से एक गिलास पानी बचा है और चाशनी पूरी अच्छे से तैयार हो गई है और गोले उसके अंदर पूरे डूबे हुए हैं। तो इसे मैंने एक बोल में निकाल लिया, इन्हें साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। दूसरी कढ़ाई मैंने ले ली, उसके अंदर दो लीटर दूध गर्म होने रख दिया है। इसे भी लगातार चलाते हुए गर्म करेंगे। जब तक ये दूध गर्म होता है तब तक हम इसके सेवियां वगैरह भून के फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो दूसरे गैस के ऊपर मैंने ट्रांसफ़र कर दिया मेरे दूध को और मैंने इस पैन के अंदर तीन चम्मच घी डाला है। घी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है। इसके अंदर मैंने आधा कप किशमिश डाल दी है और किशमिश को लो आंच के ऊपर तब तक तलेंगे जब तक ये अंगूर की तरह फूल जाए। याद रखें, किशमिश को तलते वक्त आंच को ज़रा भी तेज़ नहीं करना है, नहीं तो किशमिश एकदम काली काली हो जाती है, जल के जल जाती है, कलर डार्क हो जाता है उसका। तो इसे दो तीन मिनट तक मैंने बिल्कुल लो आंच के ऊपर तला है और ये देखिए किशमिश अंगूर की तरह फूल गई है। हालांकि ये थोड़ी देर ठंडा रहने के बाद फिर से पिचक जाएगी। और ये देखिए किशमिश को निकाल लिया, घी को उसी में रहने दिया। इस घी में डालूंगी मैं काजू आधा कप और आधा कप बादाम और पिस्ते के बारीक कटे हुए फ्लेक्स, आधा कप चिरौंजी, और ये सब कुछ बारीक काट लिया है। काजुओं को बीच से दो टुकड़े कर दिया है और अब इन ड्राई फ्रूट्स को तल लेंगे। यहाँ पे आपको बताना चाहूँगी कि ड्राई फ्रूट्स आप जो भी डालना चाहें डाल सकते हैं, ये टोटल आपकी चॉइस के ऊपर है। बहुत से लोग इसमें शीर खुरमे के अंदर छुहारे डालते हैं। छुहारों को दो तीन घंटे भिगोने के बाद बारीक काट लिया जाता है और उन्हें डाला जाता है। हमारे घर में कोई छुहारे इसके अंदर नहीं पसंद करता है, तो इसलिए हमने छुहारे यूज़ नहीं किए हैं। अब सारे ड्राई फ्रूट्स को हमने घी में से निकाल लिया है, इन्हें भी साइड में रख देंगे। और आप देखेंगे वो तीन चम्मच घी अभी भी बचा हुआ है पैन में। इसके अंदर मैंने एक पचास ग्राम सेवियाँ ली, जो मोटी सेवियाँ होती हैं शीरकुरमे की, वो ली और पचास ग्राम सेवियाँ पूरी छोटी तोड़ के मसल के क्रश करके इसके अंदर डाल दी है। मतलब लंबी लंबी स्टिक्स नहीं रखना है, उसे हाथों से दबाकर चूरा कर देना है और उन्हें इसके अंदर डाल दिया। दो लीटर दूध में पचास ग्राम सेवियां बहुत काफ़ी हो जाएंगी। तो इन सेवियों को भी मैंने लो आंच के ऊपर तला है, इसे भी साइड में रख देंगे। अब दूध को देखते हैं, दूध में उबाल आ गया है, अच्छी तरीके से उबाल आ गया है। तो दूध के अंदर मैंने जो ये ड्राई फ्रूट्स तल के रखे थे इन्हें ऐड कर दिया। मतलब सारी चीज़ें जितनी तल के रखी थी सब इसके अंदर ऐड कर देंगे। वो सेवियां भी जो तल के रखी थी वो भी इसके अंदर डाल दी हैं।
शीर खुरमे की ख़ास बात यह है कि इसका दूध बहुत गाढ़ा नहीं होना चाहिए, आ, बिल्कुल फुल क्रीम दूध लेना चाहिए और दूध को दूध की ही शक्ल में रहना चाहिए। उसे पका के गाढ़ा या आ, उसको एक लीटर को गाढ़ा करके आधा लीटर नहीं करना है। मतलब दो लीटर दूध है तो उसे सिंपली दूध को गर्म करना है और जैसे वो गर्म होता है उसके अंदर ड्राई फ्रूट्स और सेवियां डाल के पका लेना है। शुगर डाल देना है अपने टेस्ट के हिसाब से। मैं इसके अंदर एक कप शुगर ऐड करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठा नहीं चाहिए, लेकिन वो ऐड करूँगी जब सेवियां पक जाएंगी। तो दो तीन मिनट तक इसे पकाया और सेवियां अच्छी तरीके से पक गई हैं। इसके अंदर इलायची ऐड कर देंगे। दो तीन इलायचियों को कूट के पाउडर बना लिया है, उसे इसके अंदर डाल देंगे। इलायची से बहुत अच्छा खुशबू आती है और शीर खुरमे का टेस्ट ज़बरदस्त हो जाता है। तो ये मैंने शीर खुरमे और सफ़ेद रसगुल्ले का फ्यूजन rasmalai sheer khurma बनाया है। आपने देखा मैंने इसके अंदर शुगर ऐड कर दी, एक कप शुगर ऐड की है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ी और शुगर डाल सकते हैं इसके अंदर। मैं इसलिए नहीं डाल रही हूँ क्योंकि वो सफ़ेद रसगुल्ले जो मैंने बनाए हैं वो इसके अंदर डालूंगी तो उसकी भी चाशनी में का टेस्ट आ जाएगा इसके अंदर, तो उससे ये मीठा हो जाएगा। खोया डाल देंगे, एक कप ही खोया डालना है, बहुत ज़्यादा खोया नहीं डालना है क्योंकि खोए की खीर नहीं बनानी है। शीर खुरमे को बिल्कुल अच्छा सा लिक्विड रहना चाहिए, खोए का उसके अंदर अच्छा टेस्ट आना चाहिए। खोया पिघल गया उसके अंदर। अब इसके अंदर मैं ये केसर डाल दूंगी। केसर भी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें चाहे तो ना डालें। मैंने केसर के कुछ करीब बीस पच्चीस धागे डाल दिए हैं, थोड़ी और डाल सकते हैं। आपको अगर केसर ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डालें, नहीं पसंद है तो नहीं डालें, कम पसंद है तो कम डालें। ये भी टोटली ऑप्शनल है क्योंकि आपको खाना है अपने टेस्ट के हिसाब से खाना है। तो केसर भी डाल दी इसके अंदर, खोया डाल दिया, शुगर डाल दिया, शुगर डिज़ोल्व हो गई, बहुत अच्छा मीठा सा टेस्ट आ गया है। और ये हमारा sheer khurma बन के सर्विंग के लिए तैयार है। तो आपने देखा हमने छोटे छोटे सफ़ेद रसगुल्ले बना के तैयार किए हैं। अब जिस तरीके से रसमलाई के अंदर सफ़ेद रसगुल्ले बनाकर डाले जाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से डालने हैं। ये किशमिश भी जो हमने तल के रखी थी वो भी डाल देंगे। किशमिश को याद रखें बिना तले कभी भी ना डालें शीर खुरमे के अंदर, नहीं तो दूध फट जाएगा, और तल के डालेंगे तो दूध कभी नहीं फटेगा। तो ये थोड़ी देर में ये जो किशमिश को मैंने तली हुई किशमिश को डाला है वो वापस अंगूर की तरह फूल जाएगी इसके अंदर, और वो देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो अब हम इसे सर्विंग के लिए ले जा रहे हैं। सर्विंग के लिए हमने सर्विंग बोल में इसे निकाल लिया। इस तरीके से निकालते जाएंगे।
तो शीर खुरमे को सर्विंग बोल में डालने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे अपनी रसगुल्ले, सफ़ेद रसगुल्ले। आप चाहें तो कोई कलर डाल के भी उन सफ़ेद रसगुल्लों को बना सकते हैं, येलो कलर डाल सकते हैं। ये देखिए मेरे रसगुल्ले बन के तैयार हैं, अच्छे ठंडे ठंडे। चाशनी में से निकाल कर इन्हें डालेंगे, लेकिन उन्होंने चाशनी पी ली है तो उस चाशनी का टेस्ट भी शीर खुरमे के अंदर आ जाएगा, तो उससे वो sheer khurma थोड़ा और मीठा लगने लगेगा। तो ये एक यूनिक सा sheer khurma बन के तैयार हुआ है, rasmalai sheer khurma, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी। और जिन लोगों को सफ़ेद रसगुल्ले बहुत पसंद होते हैं उन्हें तो ये sheer khurma खाने में बहुत मज़ा आने वाला है। और ये घर के बनाए हुए सफ़ेद रसगुल्ले, इनका अपना अलग ही टेस्ट होता है, कोई पाउडर कोई भी केमिकल इसके अंदर नहीं पड़ा होता। और ये हमारा फ्यूजन sheer khurma बन के तैयार है। तो इसे हमने इस बार ईद पे एंजॉय किया है। आप भी जब चाहें तब बनाएं, अभी ईद का मौसम चल ही रहा है, बनाएं और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। और मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Take a very good care of yourself and your family. Bye, अल्लाह हाफिज़।